तो देखिए, जो आपका उत्तर प्रदेश राज्य के जो भी एग्ज़ाम हैं, जो भी परीक्षाएँ आपकी उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा आयोजित किए जाने वाले उत्तर प्रदेश में जितने भी आयोग हैं, चाहे वो UPSC हो, UPPSC के द्वारा देखो कई सारे एग्ज़ाम लिए जाते हैं, लेकिन एक आपका UPPCS का जो अपर एग्ज़ाम है, दूसरा आपका समीक्षा अधिकारी का एग्ज़ाम है, बाकी इसके अतिरिक्त <coughs> कई सारी गेस्टेड पोस्ट हैं जिनका एग्ज़ाम UPPCS के द्वारा लिया जाता है। तो UPPSC के जितने भी एग्ज़ाम हैं, दूसरा यूपी ट्रिपल एस सी एक आयोग है, उसके द्वारा जो एग्ज़ाम लिए जाते हैं, अब तो यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा पीईटी पेट का एग्ज़ाम आपका हो गया, इसके अलावा लोअर पीसीएस का एग्ज़ाम हो गया और कई सारे एग्जामों को सम्मिलित कर दिया गया उसमें। उत्तर प्रदेश की जो शिक्षक भर्ती है, ये एग्ज़ाम आपका एक बहुत बड़ा एग्ज़ाम है, और इसके अतिरिक्त UPSI का एग्ज़ाम है, उत्तर प्रदेश को लेकर के कई सारे एग्ज़ाम है, मल्टीपल एग्ज़ाम है, एग्ज़ामों की कमी नहीं है, भरमार एग्ज़ाम एग्ज़ाम है उत्तर प्रदेश में। तो सभी को लेकर के एक चीज़ कॉमन है जो पूछता है सभी में, वो है उत्तर प्रदेश राज्य विशेष, है ना। क्या पूछता है आप लोगों से? उत्तर प्रदेश राज्य विशेष आप सभी से पूछता है। तो मेरा प्रयास ये रहेगा कि मैं आप सभी को इस टॉपिक में मदद कर सकूं, हेल्प कर सकूं। और आप जानते हैं कि मैं जब काम करता हूं तो चीज़ों को लेकर के बहुत हल्के में काम नहीं करता, मैं डीपली ही वर्क करता हूं। मैं आपको जब भी पढ़ाता हूं, जब भी जो भी Class आप मेरे करते हैं, उन Class में मैं डिटेल आपको नॉलेज दे करके जाता हूँ। किसी भी चीज़ को लेकर के मैं वर्क ऐसा नहीं होता कि हल्के में करूं। तो मैंने दो आप लोगों के लिए मास्टर वीडियो बना रखे हैं। एक तो ये है यूपी स्पेशल के दो मास्टर वीडियो बने हुए हैं आपके, और इसी में आज़ाद यूपी पीसीएस एकेडमी के इस चैनल पे वो पब्लिक भी हैं और आज़ाद आईएएस एकेडमी में भी पब्लिक हैं। आगे के मास्टर वीडियो भी आपको आएंगे। तो <clears throat> यूपी को लेकर के जो भी एग्ज़ाम है उसमें ये यूपी स्पेशल के मास्टर वीडियो आप सभी को ज़रूर देखने चाहिए। तो सबसे पहला काम आप लोग को ये करना है कि आप यूपी स्पेशल के मास्टर वीडियो दो हैं वो तो देख लीजिएगा, बाकी आगे के मास्टर वीडियो मैं आप लोग को रिलीज़ करूंगा। आज़ाद आईएएस एकेडमी के प्लेटफॉर्म पे जो मास्टर वीडियो हैं वो मिलेंगे ही मिलेंगे। लेकिन इसके बावजूद भी अब हम लोग कुछ क्वेश्चन आंसर जो पिछले साल के पूछे गए हैं, आयोग के द्वारा बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन सब पे भी एक व्यापक चर्चा पर चर्चा करेंगे और उस पर आप लोग एक क्यू एन ए सेशन टाइप में होगा, क्वेश्चन आंसर सेशन होगा। यहाँ पे पहले मैं आपको जो है क्वेश्चन दिखाऊंगा और एक क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होंगे जो आयोग के द्वारा पूछे गए हैं। तो जितने भी पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चन ये संभावित हैं, इनको थोड़ा डिटेल में भी हम लोग देखते चले जाएंगे। तो एक काम ये मैं आप लोगों के साथ करना चाहता हूँ और निश्चित तौर पे आप लोग इसको लेकर के किसी भी तरीके से आ, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो जो UPPCS के एग्जाम जो भी आगामी आने वाले हैं उन सब में काम होगा आपका। ये रहा आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को लेकर के जो मैंने काम किया है। एक एक क्वेश्चन मैं आप लोगों के सामने लाऊंगा और उम्मीद करूंगा कि आप इनका रिप्लाई जरूर दें। ये पहला क्वेश्चन है, आपको सबको दिख रहा है सही से?
यहाँ पे मैच द फॉलोइंग है और एबीसीडी करके यहाँ पे विकल्प दिए गए हैं। मैच द फॉलोइंग आप देख रहे होंगे, ये आपके सामने क्वेश्चन है। इसमें दिया गया है यूपी को समय समय पर दिए गए नामों को संबंधित वर्षों से सुमेलित करना है आपको, ठीक है। यूपी के नाम समय के साथ जो है चेंजेस हुए हैं, तो यहाँ पे कूट दिया गया है और <coughs> आप लोगों को इस कूट में बताना है कि यूपी का क्या नाम किस समय रहा। एक टाइम लाइन दिया गया है, तो आप लोग थोड़ा सा समय ले सकते हैं, ज़्यादा तो नहीं दूंगा आप लोगों को, ज़्यादा मुश्किल से पाँच सेकंड का काम है, पाँच छः सेकंड का काम है। तो एक बार देख करके फिर इसका आंसर आप लोग मुझे बताइए और फिर इसके बाद हम लोग एक बार इसका आंसर डिकोड करेंगे, इसका आंसर ढूंढने का प्रयास करेंगे। सभी लोग बताएं, क्लियर नहीं आ रहा? अरे इसमें क्लियरिटी कैसे नहीं आ रही? ठीक है, दिख नहीं रहा आप लोगों को? ऐसा कोई इशू है क्या? अच्छा, स्क्रीन बड़ी करना है, चलो मैं स्क्रीन बड़ी कर देता हूँ, एक मिनट रुक जाओ। इस क्वेश्चन में थोड़ा कूट भी है ना, इस कारण से। अब दिख रहा है आप लोगों को? अब तो दिख रहा है ना, देखिए। हाँ, तो आंसर एक बार आप लोग देख सकते हैं, बाकी मैं इसका उत्तर बहुत कंप्लीटली आपको बताऊंगा। चलिए, काफ़ी लोगों ने जवाब दिया है इसमें। और अब बात करते हैं थोड़ा सा उत्तर प्रदेश का समय समय पर नाम परिवर्तन किया गया है, ठीक है। तो पहले उत्तर प्रदेश का नाम जो था 1836 में, क्रम से देखते हैं, मैं चार डेट लाइन आप लोगों को यहाँ पे बनाऊंगा, चार डेट लाइन हम लोग यहाँ पे देखेंगे क्रम से। सबसे पहले 1836 में, ठीक है, 1836 में उत्तर प्रदेश का नाम क्या था, कोई बताएगा क्या नाम होता था उत्तर प्रदेश का? देखो सीधा सीधा यहां से यदि आप निकालना चाहो तो उत्तर प्रदेश नाम तो आपका 1950 में ही पड़ा होगा, इसमें कोई बहुत बड़ा आप लोगों को इसमें कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। और इससे पहले इसको संयुक्त प्रांत कहते थे, तो संयुक्त प्रांत आपका 1937, ये मतलब 1937 में जब आपका भारत शासन अधिनियम आया है उसके बाद ये नाम पड़ा है यूपी का। और फिर इजीली आपको आगरा और अवध का जो संयुक्त प्रांत वाला क्षेत्र है, तो पहले आपको पता है कि जो पूरा मुगल एम्पायर था और जो अवध का नवाब था, है ना, ये पूरा का पूरा टाइम पीरियड रहा है। लेकिन आपका अठारह की क्रांति के बाद जो है मुगल एम्पायर पूरी तरीके से नेस्तना नाबूद हो जाता है। और 1877 का जो पूरा ये टाइम पीरियड है, ये टाइम पीरियड आपका आगरा और अवध का संयुक्त प्रांत, और ये उत्तर पश्चिमी वाला क्षेत्र है ये आपका है यहाँ पे 1836 में।
1836 में। तो ये पर्टिकुलर आपके चार कूट हैं और इनको यदि अब आप मिला लीजिए, जो भी आपको देखेंगे उसी हिसाब से आपको इसका आंसर मिल जाएगा, इसमें कुछ है नहीं, बहुत इजी है। अब इसमें आपको आंसर मैंने बता ही दिया, आंसर इसमें देखना क्या है, डी का वन होना चाहिए, डी का वन देखो लगातार इसमें सब में डी, ये वाला डी है, ठीक है, ये देखिए सब डी है, डी में सब में वन है, सब में वन है, तो डी से वन से काम नहीं हो सकता है। सी का क्या होना चाहिए, सी का टू होना चाहिए, तो सी का टू देखो इसी से पकड़ के आ जाएगा आपका ये पूरा का पूरा। सिर्फ दो इनमें से जो इस तरीके के क्वेश्चन जो भी आते हैं आपका मैच द फॉलोइंग, कोई एक निकाल लेना है, जिससे भी निकल आता है उसी से आपका काम हो जाएगा। बहुत ईजी है, बहुत आसान है ये पूरा मैटर, समझ रहे हैं। तो ये याद कर लो, ये याद कर लो हमेशा। देखो देखो ये नामकरण है और उत्तर प्रदेश का नामकरण 1950 में जब आपका इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बना और जो हमारी पहली अनुसूची थी, पहली अनुसूची में आपका जो है पूरा का पूरा ये टाइमलाइन है। और आपको पता होगा कि जो आपका 24 जनवरी है, 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश दिवस मनाया जाता है। 24 जनवरी को क्या मनाया जाता है? उत्तर प्रदेश दिवस मनाया जाता है। उत्तर प्रदेश दिवस 24 जनवरी, ठीक है। 25 जनवरी को मतदाता दिवस होता है, मतदाता दिवस होता है 25 जनवरी को, और 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस होता है, सब जानते हो आप लोग। अभी से मनाने का ये पूरा बहुत पुराना नहीं है, 24 जनवरी को अभी ये जो मौजूदा सरकार है इसी के द्वारा निर्णय लिया गया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ऐसे ही कुछ मैं चाहता हूं कि आप लोगों को कुछ प्रॉपर जानकारी दे के जाऊं, जो कि एग्जाम में भी आपके लगातार ये चीज़ें पूछी गई हैं और मेरा भी प्रयास रहे कि आपको इस तरीके से कुछ सीखने को मिले। ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू। आराम से पढ़िएगा इसे और प्रयास करिएगा कि इसका आंसर आप लोग गड़बड़ ना करें। क्वेश्चन नंबर टू है ये, <coughs> उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल। अब ये ना बता पाए तो बहुत गड़बड़ वाली बात है, दुनिया जानती है ये नाम। उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन थे? बीजी रेड्डी, के एम मुंशी, सरोजनी नायडू, बीबी गिरी। देखो भारत की पहली महिला राज्यपाल जो हैं और उत्तर प्रदेश की भी पहली महिला राज्यपाल, ये दोनों आंसर एक ही है, सेम ही है, है ना। चाहे भारत की महिला राज्यपाल हो और चाहे उत्तर प्रदेश की महिला राज्यपाल हो, एक ही पर्सन है, सरोजनी नायडू, है ना, कवित्री भी थी ये। और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के जब <coughs> देश स्वतंत्र हुआ है हमारा 1947 से लेकर के 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास तक, दो मार्च उन्नीस सौ उनचास तक सरोजनी नायडू भारत की क्या रही हैं? उत्तर प्रदेश की प्रथम राज्यपाल और भारत की पहली महिला राज्यपाल रही हैं। ठीक है, भारत की पहली महिला राज्यपाल रही हैं। तो ये आपको बिल्कुल दिमाग में छप जाना चाहिए, आपको पता होना चाहिए ये क्वेश्चन। ठीक है, UPPSC का है, कहीं ना कहीं पे आप सभी से पूछ सकता है। आसान सा क्वेश्चन है, कुछ नहीं है। ठीक है, ये एक और आसान सा क्वेश्चन आ गया चिंदी सा, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन और भी आसान है आपका, ये है आपका और भी आसान क्वेश्चन है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं है? अब देखो ये एक आपके लिए बहुत बड़ा चैलेंज है, इतना आसान नहीं है कि आप इसको बहुत आसानी से कर ले जाएं। अब ये आपको पता होना चाहिए, ये क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए कि निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं है, ये जानकारी होनी चाहिए आप लोगों की। बताइए भाई। अब देखिए इसमें सारे आएंगे, A B C D, sorry वाले भी हैं इसमें, हर तरीके से हैं। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, गोविंद बल्लभ पंत हैं, हेमवती नंदन बहुगुणा है, कृष्णचंद्र पंत हैं, नारायण दत्त तिवारी हैं, एन डी तिवारी हैं। इनमें से कौन यूपी के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं? यानी कि आयोग आपसे चाहता है कि आप उत्तर प्रदेश के सारे मुख्यमंत्रियों की लिस्ट याद करके रखिए, तो बिल्कुल करना चाहिए आप लोगों को। यूपी के सारे मुख्यमंत्री कब कौन हुआ है, <coughs> पहले से लेकर योगी आदित्यनाथ तक आपको पूरे पढ़ने चाहिए, सारे करने चाहिए। बताइए। अब देखो हर तरीके का ऑप्शन है इसमें, सी वाले भी हैं, हर तरीके से हैं। इसका सही आंसर बिल्कुल सी वाले, जितने भी सी वाले हैं, कृष्णचंद्र पंत करके जो बता रहे हैं वही सारे हैं, उन्हीं का है। अब देखिए गोविंद बल्लभ पंत जो थे ये उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे। सबसे पहले जो उत्तर प्रदेश सूबा बना आपका, जो ये संयुक्त प्रांत वाला जो पूरा का पूरा आपका ये निकल के आया कॉन्सेप्ट, संयुक्त प्रांत का कॉन्सेप्ट निकल के आया था ना आपका उत्तर प्रदेश का। हाँ, तो जो आपके आ, गोविंद बल्लभ पंत थे, ये एक तो सबसे पहली चीज, जब संविधान सभा आपकी नहीं बनी थी उससे पहले से ही है ना, <coughs> ये लगातार दिसंबर उन्नीस सौ चौवन तक रहे हैं, दिसंबर उन्नीस सौ चौवन तक रहे हैं ये आपके गोविंद बल्लभ पंत। और सबसे पहले जो चुनाव हुए थे उन्नीस सौ सैंतीस में चुनाव हुए थे, नाइनटीन थर्टी सेवन में चुनाव हुए थे। तो उन्नीस सौ सैंतीस के जो चुनाव हुए थे, उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव में आपको पता होगा कि जो कांग्रेस थी सबसे बड़ी पार्टी बन के उभरी थी, और कांग्रेस पार्टी उत्तर प्रदेश में भी सबसे बड़ी पार्टी थी उस समय। तो कांग्रेस जो सबसे बड़ी पार्टी बन के उभरी थी उसी में उत्तर प्रदेश सूबे के आपके गोविंद बल्लभ पंत बने थे, ठीक है, तब बने थे नाइनटीन थर्टी सेवन में। लेकिन आपको पता होगा द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हो गया, और द्वितीय विश्व युद्ध जो आपका प्रारंभ हुआ द्वितीय विश्व युद्ध में भारत में जो उस समय कांग्रेस का मंत्रिमंडल था उससे पूछा नहीं गया, और जब उससे पूछा नहीं गया तो फिर फाइनली निकल के ये आया कि 28 महीने की सरकार के बाद एक सामूहिक त्यागपत्र दे दिया गया कांग्रेस से। तो फिर ये इनका, लेकिन अगेन ये फिर एक अप्रैल नाइनटीन, जो एक अप्रैल 1946 से लेकर के दिसंबर उन्नीस सौ चौवन तक तो यही रहे गोविंद बल्लभ पंत, तो ये आपको याद रखना चाहिए। दूसरे पर्सन है आपके हेमवती नंदन बहुगुणा, ये महोदय हेमवती नंदन बहुगुणा, ये भी आपके उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं। कब रहे हैं? नाइनटीन उन्नीस सौ तिहत्तर में बने हैं ये और 1974 तक रहे हैं, तो लगभग लगभग ये ज़्यादा टाइम तो नहीं रहे, नवंबर 1973 से लेकर के आपका मार्च 1974 तक रहे हैं, ठीक है। तो ओवरऑल कहीं ना कहीं पे ये भी आप ध्यान में रह सकते हैं। आ, देखो जो भी जिनके भी प्रश्न हो, कोई भी कुछ पूछना चाहता है तो थोड़ा सा प्रतीक्षा कर लीजिए, जब एक क्वेश्चन आंसर सेशन हो जाएगा, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं कराऊंगा, इसके बाद आप लोग पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो हेमवती नंदन बहुगुणा भी आपके 8 नवंबर 1973 से लेकर के फिर आपका जो 4 मार्च 1974 तक ये हेमवती ये भी रहे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री। इसके बाद आपके एन डी तिवारी, नारायण दत्त तिवारी, बड़े फेमस पर्सन है, आपको पता होगा कि आ, एक जो डीएनए फिंगर प्रिंटिंग के माध्यम से एक केस निकल के आया था, इनका बेटा निकल आया था, है ना। एन डी तिवारी उत्तराखंड के भी मुख्यमंत्री रहे हैं और उत्तर प्रदेश के भी मुख्यमंत्री रहे हैं। तो ये 1976 से लेकर के 77 तक चौरासी पचासी में भी बने हैं। इसके बाद ये 85 में फिर से बने, तो कई बार ये जो है मुख्यमंत्री बने हैं एन डी तिवारी, है ना, मल्टीपल टाइम। ये जो पर्सन है कृष्णचंद्र पंत जो है, ये गोविंद बल्लभ पंत के पुत्र हैं और ये कभी भी मुख्यमंत्री नहीं बने। कृष्णचंद्र पंत जो है वो कौन है? गोविंद बल्लभ पंत के पुत्र हैं। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना आप लोगों को कभी भी, ठीक है। और यदि इनके बारे में कुछ बताऊं मैं, कृष्ण चंद्र पंत महोदय के बारे में यदि बताऊं तो ये कैबिनेट मंत्री रहे हैं और योजना आयोग के उपाध्यक्ष भी कुछ समय तक रहे हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश के कभी भी मुख्यमंत्री नहीं बने हैं, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है और ऐसे क्वेश्चन आते हैं, इसलिए यूपी के एग्जामों में आप मुख्यमंत्रियों की लिस्ट भी रट के रखनी चाहिए आपको। चलिए अगला देखिए, ये आपका एक क्वेश्चन और है और ये कूट है एक तरीके से, यहाँ पर भी आपको ए बी सी डी करके ही आंसर देना है। ये क्वेश्चन नंबर चार है। नीचे उन व्यक्तियों की सूची है जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं। बताना है आपको कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जितने लोग रहे हैं उनकी और सही कालानुक्रम के हिसाब से सजाना है आपको, ये भी ध्यान रखना है, सही कालानुक्रम के हिसाब से सजाना है।
पदारूढ़ रहने का सही कालानुक्रम क्या था उनका? देखो यहां तक भी पूछता है क्वेश्चन, लोअर पीसीएस में क्वेश्चन पूछा गया है। माफ कीजिएगा, थोड़ा सा खांसी है मुझे। ध्यान से इसको समझिए और ऐसे क्वेश्चन को पढ़ते समय कभी भी आपको लापरवाही नहीं करनी चाहिए। और यदि निगेटिव मार्किंग है, नहीं पता चल रहा, तो आपको ऐसे क्वेश्चनों को छोड़ भी देना चाहिए, समझ रहे हैं ना। फिर ऐसे क्वेश्चन को यदि आप करेंगे तो आप अपना नुकसान कर ले जाएंगे, ध्यान रखिएगा। तो आपको कालानुक्रम बहुत मजबूत, मतलब बड़ा कठिन काम है। देखो सबसे पहले तो ये सारे के सारे उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री रहे हैं, सारे के सारे। सुचेता कृपलानी के बारे में आपको पता है, महिला मुख्यमंत्री हैं, प्रथम महिला मुख्यमंत्री। और कमलापति त्रिपाठी भी मुख्यमंत्री रहे हैं, चरण सिंह भी रहे हैं, चौधरी चरण सिंह भी रहे हैं, है ना। ये प्रधानमंत्री भी बने हैं लेकिन कभी पार्लियामेंट नहीं गए हैं, है ना। अविश्वास प्रस्ताव आ गया था तो इस्तीफा दे दिया था इन्होंने। अब यहाँ पे ये जितने भी लोग हैं, जैसे अब इनमें से कौन कब बना है ये आपको पता होगा, यदि रफली आपको पता है तो भी आइडिया लगा सकते हैं। चौधरी चरण सिंह जी 1970 में बने थे, 1970 में बने थे। यदि आपको इतना भी रफली आइडिया हो तो आप बहुत जल्दी, ज़्यादा लंबे समय के लिए नहीं रहे हैं। चौधरी साहब जो है लगभग आठ महीने रहे हैं, आठ महीने के आसपास थे। ये जो है फरवरी 1970 में बना था और फिर अक्टूबर 1970 में इन्होंने पद त्याग दिया। तो ये आपके चरण सिंह साहब थे, ये भी रहे 1970 के आसपास, रफली आपको पता होना चाहिए। डॉक्टर संपूर्णानंद जो हैं <coughs> ये साहित्यकार भी थे और 1964 में ये बने थे, वो माफ करिएगा 1954 में बने थे, उन्नीस सौ चौवन में बने हैं डॉक्टर संपूर्ण संपूर्णानंद, ठीक है। तो उन्नीस सौ चौवन से लेकर 1960 तक रहे हैं ये डॉक्टर संपूर्णानंद। सुचेता कृपलानी जो है उन्नीस में बनी है, 1963 में बनी है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री। और कमलापति त्रिपाठी जो हैं ये 1971 में बने हैं, 1971 में। अब आप क्रम निकाल सकते हो यदि आपको रफली पता है, लेकिन देखो इससे बात नहीं बनेगी, तुक्का मारने से काम नहीं चलेगा। आपका काम होना चाहिए कि उत्तर प्रदेश के जितने भी मुख्यमंत्री हैं सबकी लिस्ट निकालिए विकिपीडिया में जहां भी मिल जाए और रट डालिए। रटना पड़ेगा यूपी के एग्जाम वाले जितने भी बच्चे हैं। अब आसानी से आप निकाल सकते हैं इनका क्रम कि सबसे पहले कौन आया, डॉक्टर संपूर्णानंद, यानी तीन नंबर। सबसे पहले देखो तीन नंबर इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है। जब तक आप दूसरा कंफर्म नहीं करोगे फिर इसके बाद चार नंबर आना चाहिए, तो तीन के बाद चार इसी में आ रहा है बी में। <coughs> तो आपको क्रम से ये चीजें रटनी है, मतलब बिल्कुल बिल्कुल आपको कंफर्मली रट लेना है। जब तक आप इन्हें रटोगे नहीं, क्वेश्चन नहीं आपके मतलब गड़बड़ हो जाएगा पूरा मामला। फैक्चुअल इस तरीके का भी, इस स्तर का भी आयोग पूछता है आपसे। यूपी के जितने भी एग्जाम होते हैं सब में कहीं ना कहीं पे क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन भी आपके लिए लेके आए, ये है। ये क्वेश्चन भी देखो नहीं रहे से है कि कौन उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री नहीं रहा है, बताइए आप।
निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री नहीं रहा है? एक बार थोड़ा सा गति यदि बढ़ा दें आप, स्पीड बढ़ा दें। अब देखो आपका काम, टास्क आपको दे रहा हूं, ये होमवर्क लिख लो आप लोग। उत्तर प्रदेश के सभी मुख्यमंत्रियों की लिस्ट याद करनी है आपको, और ये काम मैं भी करवा दूंगा। वैसे जो नेक्स्ट सेशन रहेगा ना, उसमें मुझे याद दिलाइएगा, मैं लिखे ले रहा हूं इस चीज को। सभी मुख्यमंत्री <coughs> नेक्स्ट सेशन में आपको याद करा दूंगा पूरा, अभी तक के जितने भी होंगे अपडेटेड, पूरा आपको पद का टाइम पीरियड क्या था, और आप लोग भी देख लीजिएगा, बाकी मैं भी याद करा दूंगा। तो अगली क्लास में जो नेक्स्ट ट्यूसडे को क्लास होगी उसमें करवाऊंगा आपका, ठीक है। ये काम मैं भी करवा दूंगा, क्योंकि मुझे आप लोगों पर ज़्यादा भरोसा नहीं है कि आप लोग घर पे करोगे नहीं करोगे, तो मैं खुद करा दूंगा। तो ये आपके थे नित्यानंद स्वामी जो हैं, ये उत्तराखंड के पहले मुख्यमंत्री हैं। नित्यानंद स्वामी उत्तराखंड के पहले मुख्यमंत्री रहे हैं, प्रथम मुख्यमंत्री रहे हैं। कब बने हैं? 9 नवंबर उन्नीस दो हजार, सन 2000, उत्तराखंड का जो निर्माण दिवस है, निर्माण दिवस है, तब से लेकर के 29 अक्टूबर 2001 तक रहे हैं ये नित्यानंद स्वामी। तो ये यूके के थे, उत्तराखंड के थे। गोविंद बल्लभ पंत, टी एन सिंह, राम नरेश यादव, ये यूपी के मुख्यमंत्री रहे। क्लियर है, स्पष्ट है सभी को? क्लियर है कि नहीं क्लियर है? <coughs> माफ करिएगा, बस गला है थोड़ा सा डिस्टर्ब चल रहा है इस समय। खांसी जुकाम से बच के रहिए, मैं तो फंस गया इस बार। <clears throat> ये अगला क्वेश्चन है आपके सामने। अब तक उत्तर प्रदेश में कितनी महिलाएं मुख्यमंत्री के पद पर रही हैं? बताओ भाई, कितनी महिलाएं उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री के पद पर बैठी हैं? ये 2015 में ही क्वेश्चन आया था UPPSC का। पहले मेंस आपका जो होता था ऑब्जेक्टिव टाइप होता था, तो उसमें पूछे जाते थे ऐसे धाकड़ क्वेश्चन, ठीक है। और यूपी वाले जितने बच्चे हैं सब तक आपको इस पूरे प्लेटफॉर्म को पहुंचाना है। यूपी में बता देना है कि Azad UPPSC Academy platform आप लोगों के लिए है और उत्तर प्रदेश के सभी बच्चों के लिए एकमात्र यहाँ पे कंप्लीट सोल्यूशन है। पूरा कंप्लीट ऑनलाइन बैच में पूरी की पूरी तैयारी, साथ में आपको मैं डाउट सेशन के तौर पे आप लोगों को लगातार हर ट्यूसडे को रात 10 बजे डाउट सेशन पे भी मिलूंगा। तो हर चीज़ आपको मिलेगी इस पूरे प्लेटफॉर्म पे।
ये देखो तीन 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 वाले, यहाँ पे तीन सौ तैंतीस वाले हैं, दो वाले हैं, सात दशमलव दो दो दो, सात दशमलव दो, छठवां क्वेश्चन है सात दशमलव दो। <clears throat> बिल्कुल सही बात है, दो ही मुख्यमंत्री रही हैं अभी उत्तर प्रदेश में, दो महिलाएं मुख्यमंत्री आ चुकी हैं। सबसे पहली सुचेता कृपलानी थी, सबको आपको पता होगा कि भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री और भारत की पहली महिला राज्यपाल दोनों उत्तर प्रदेश में रही हैं। सुचेता कृपलानी कब बनी थी? उन्नीस सौ तिरसठ में बनी थी, अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया। <clears throat> लिखते जाओ ये सारी चीजें आप लोग। सुचेता कृपलानी उन्नीस सौ तिरसठ में बनी थी, रफली आपको पता होना चाहिए, ठीक है, बहुत ज़्यादा आपको जरूरत नहीं है। दो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ को सुचेता कृपलानी बनी और फिर उन्नीस सौ सड़सठ तक रही। तो ये आपकी भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री भी हैं और देश की पहली मुख्यमंत्री, उत्तर प्रदेश की तो वही है, देश की, ये भी ध्यान रखिएगा। और दूसरी का नाम आप सबको पता है, सुश्री मायावती। सुश्री मायावती हैं और लगभग चार बार महिला मुख्यमंत्री बन चुकी हैं, ये चार बार मुख्यमंत्री बन चुकी हैं उत्तर प्रदेश में, ठीक है, ध्यान रखिएगा, चार बार उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री बन चुकी हैं लगातार। तो <clears throat> चंद्रभानु गुप्त और एन डी तिवारी के बाद जो है उत्तर प्रदेश में मायावती तीसरी एज अ पर्सन है। इससे पहले चंद्रभानु गुप्त जो है वो भी तीन बार बन चुके हैं उत्तर प्रदेश में, एन डी तिवारी भी चार बार बन चुके हैं, माफ करिएगा, चंद्रभानु गुप्त, एन डी तिवारी और मायावती, ये तीन लोग हैं जो उत्तर प्रदेश में चार, आ, तीन बार, आ, चार बार मुख्यमंत्री बन चुके हैं। तीन व्यक्ति, चंद्रभानु गुप्त, एन डी तिवारी और मायावती, ये आपको याद कर लेना है बिल्कुल से, ठीक है। चलिए <clears throat> इतना हो गया। अब अगला क्वेश्चन तो मुझे लगता है पिंटू सा है, एक मिनट में आंसर बता दोगे आप लोग, क्वेश्चन में कुछ है ही नहीं। <coughs> ये क्वेश्चन तो बिल्कुल आउट ही हो गया, अभी मैं इसी को लेकर चिल्ला रहा था आपको। निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी? अब भैया ये ना बता पाओ तो जो आसपास दीवार दिखे, सबसे पहली दीवार, उसमें सर थोड़ा सा सर पटकना है अपना, ठीक है। <laughs> पटकने मत लग जाना, घर वाले फिर कहेंगे आज़ाद है ये, आज़ाद UPPSSC Academy पे नहीं आना आप लोगों को। बस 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 बस, अरे बड़े होशियार है भाई आप लोग, सब भी बताओगे बिल्कुल। सुचेता कृपलानी कब बनी, ये बिल्कुल रट जाना चाहिए, 1902 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ में से लेकर उन्नीस सौ सड़सठ तक, मार्च उन्नीस सौ सड़सठ तक, ये डेट बिल्कुल रट लो आप सुचेता कृपलानी को लेकर के। <coughs> आ, अब बस मैं ज़्यादा लंबा नहीं खींचूंगा, रेस्ट ज़रूरी है।
अगला है, यूपी विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? यूपी विधानसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? ये तो पिंटू सा क्वेश्चन है, पिंटू सा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में भी कुछ नहीं है। हाँ चलो याद हो गया उन्नीस सबको, उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ सड़सठ तक सबको याद हो गया। तो <clears throat> गणतंत्र दिवस 26 जनवरी 1950 को मनाया जाता है। 2 फरवरी 1950 को नए संविधान के अनुसार उत्तर प्रदेश राज्य विधानसभा का गठन होता है, पहला सत्र, सत्र प्रारंभ होता है। और जो पहले विधानसभा के अध्यक्ष बने वो पुरुषोत्तम दास टंडन थे। कौन थे? पुरुषोत्तम दास टंडन। ठीक है, ध्यान रखिएगा, पुरुषोत्तम दास टंडन। ठीक है, अब ये थोड़ा सा ऑप्शन को लेकर के है, आप ऑप्शन को भी ध्यान में रखिएगा। ठीक है, ऑप्शन में ये तो देखो 1950 की बात कर रहा हूं मैं, 2 फरवरी 1950 को, जबकि उत्तर प्रदेश में चुनाव उन्नीस सौ सैंतीस में भी हुए थे और गोविंद बल्लभ पंत तब भी मुख्यमंत्री बने थे। लेकिन मजे की बात यह है कि पुरुषोत्तम दास टंडन भी उस समय ही विधानसभा अध्यक्ष थे। तो उस समय भी विधानसभा अध्यक्ष पुरुषोत्तम दास टंडन थे और स्वतंत्रता के बाद गणतंत्र संविधान लागू होने के बाद भी पहले उपाध्यक्ष यही बने पुरुषोत्तम दास टंडन। तो याद रखिएगा इस चीज को। ठीक है, 1937 में जो कांग्रेस मंत्रिमंडल था तो 31 जुलाई 1937 को पुरुषोत्तम दास टंडन विधानसभा के अध्यक्ष बनाए गए थे और उपाध्यक्ष बनाए गए थे अब्दुल हकीम। अब्दुल हकीम को उपाध्यक्ष बनाया गया है। तो हर कंडीशन में आपको याद रखना है पुरुषोत्तम दास टंडन को। ठीक है, 1937 में भी बने थे आपके पुरुषोत्तम दास टंडन और इसके बाद 27 अप्रैल 1946 को भी बने थे, 1946 को भी बने थे और फिर 2 फरवरी 1950 को भी बने थे। तो ये आपको बिल्कुल रट लेना है, ये उत्तर प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष सबको रट जाना चाहिए, सबको रटना चाहिए ये चीज, बिल्कुल गजब का बिल्कुल रट जाना चाहिए। यूपी वाले जितने बच्चे हैं, कोई भी एग्जाम दे रहे हो, ये सब पिंटू पिंटू टाइप के क्वेश्चन आते हैं और इनमें ज़्यादा घबराना नहीं है। ठीक है, कोई घबराएगा नहीं, ये सब बहुत छोटे मोटे क्वेश्चन है।
इंटू टाइप के क्वेश्चन है, कुछ नहीं है। और इनको फिर मैं डिटेल में भी करवाऊंगा, टेंशन ना लो, आप लोगों का डिटेल भी होगा। अभी एक बार प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देख लेते हैं ताकि एक आइडिया लग जाए कि हमें क्या पढ़ना चाहिए क्या नहीं पढ़ना चाहिए। ये क्वेश्चन और पिंटुक टाइप का है, बहुत ही पिंटुक है, इससे पिंटुक कुछ नहीं हो सकता है। उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह दुनिया ने देखा है, आपने भी देखा होगा। कह रहा है कि इसमें क्या नहीं है, मछलियां हैं क्या कि नहीं है, धनुष है, तीर है, मोर है, तो अब बताओ क्या है। यूपी का जो राजकीय चिन्ह है उसमें क्या नहीं है, मोर नहीं है। देखो ये हमारा राष्ट्रीय पक्षी है, नेशनल <coughs> बर्ड है, ये राष्ट्रीय पक्षी है आपका। उत्तर प्रदेश का जो राजकीय चिन्ह है, देखो भारत का राजकीय चिन्ह तो सारनाथ है। मेरा वीडियो किसने किसने देखा है जो सारनाथ से मैंने बनाया है आपका, सारनाथ से एक वीडियो बनाया है भारत के सभी राजकीय चिन्हों को लेकर के। किसी ने वीडियो देखा है वो वाला? सारनाथ गया था मैं, सारनाथ से ही मैंने जो आपका राजकीय चिन्ह है उसके जस्ट सामने खड़े होकर के वो वीडियो बनाया है। किसने किसने देखा है? पूरे इंडिया के सारे के सारे मैंने बनाए। जिसने नहीं देखा हो, भारत दर्शन का पूरा प्रोग्राम मेरा चलता है, उसमें जो ये लेटेस्ट एपिसोड ही था सारनाथ से मैंने पूरा भारत के सारे राजकीय चिन्ह पढ़ाए, ए टू जेड, आपको सब मजा आ जाएगा, गजब जबरदस्त पढ़ाएं। जो नहीं देखे हैं, आजाद आईएएस एकेडमी में पब्लिक है वो वीडियो, देखना चाहिए एक बार, बहुत ज्ञान बढ़ जाएगा, कितने क्वेश्चन सही हो जाएंगे। भारत दर्शन देखा करो, भारत दर्शन से तो मैं वहां जाके खड़े होकर पढ़ाता ही हूं आपको, दिखाता कम पढ़ाता ही हूं आप लोगों को। तो आप लोग को देखना भी है, दिखाता भी हूँ चीज़ों को कि देखो ये ऐसी चीज़ें होती हैं, और फिर आपको पढ़ा देता हूँ। तो आप लोग को देखना चाहिए। गलत बात है देखो, जिन लोगों ने नहीं देखा तो फिर नाराज़गी मेरी बनती है, है ना, नाराज़गी बनती है। तो उत्तर प्रदेश में देखो तीर और धनुष ये जो है आपका अवध प्रदेश का प्रतीक है, और कह सकते हैं राम राज्य जो अवध प्रदेश है उसका प्रतीक है ये, है ना। आ, श्री रामचंद्र जो है तीर धनुष चलाते थे ना, उसी का प्रतीक है ये, मान सकते हैं आप। और <clears throat> जो आ, इसमें जो है गेहूं की बालियां भी हैं आपकी, है ना, सर्किल है। मैं पूरा आपको चिन्ह जो राजकीय चिन्ह है पूरा का पूरा आपको पढ़ाऊंगा, बता दूंगा, टेंशन मत लो, ठीक है, एक बार हम देख लेंगे। चलिए अगला अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला देख लेते हैं आपका नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन कर लेते हैं बस ये। इसके बाद फिर मैं आप लोगों को फिर आप समझ जाओगे रफली, ये एक पूरा प्रक्रिया रहेगी। ये निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प है? राजकीय पुष्प बताइए कौन सा है निम्नलिखित में से <clears throat> राजकीय पुष्प।
देखो, भारत का तो राजकीय पुष्प कमल है, सबको पता है। उत्तर प्रदेश का भी पता होना चाहिए। तो उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प रट लो अभी, रटो सभी मेरे साथ, टेशु, रट लो सभी लोग। उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प टेसू है। आप लोगों ने शायद टेसू देखा हो ना देखा हो, मैं आपको किसी दिन दिखाऊंगा लाके, ठीक है। टेसू राजकीय, इसको पलास भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पलास, ठीक है। ये पूजा पाठ में काम आता है टेसू का फूल। तो टेसू हर जगह नहीं मिलता आपको, तो टेसू राजकीय पुष्प है, ये याद रखिएगा। राजकीय पशु बारह सिंगा है। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु क्या है? बारह सिंगा, बारह सिंगा। भारत का बाघ है, उत्तर प्रदेश का बारह सिंगा है। और उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी सारस है। उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी सारस है। भारत का राजकीय पक्षी मोर है, ठीक है। सारस है उत्तर प्रदेश का, रट लेना है आपको। राजकीय वृक्ष की बात करें तो राजकीय वृक्ष अशोक का पेड़ है। अशोक सभी ने देखा होगा, अशोक का पेड़ आपका राजकीय वृक्ष है। उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष अशोक का पेड़ है, ठीक है। क्या है? अशोक का पेड़ है, ठीक है, क्लियर है। तो ये आपका जो है हमारा एक क्यू एन ए सेशन रहेगा, जिसमें काफी क्वेश्चन मैं आपको रटवा के जाऊंगा। मैं नहीं कहूंगा कल पढ़ो, परसों पढ़ो, नरसों पढ़ो, मैं रटवाऊंगा। तो अब जो नेक्स्ट सेशन होगा उसमें भी क्वेश्चन आंसर सेशन भी करेंगे और उत्तर प्रदेश के सभी मुख्यमंत्रियों की लिस्ट याद रख करेंगे। तो एक बार जो है मुझे याद भी दिला दीजिएगा आप लोग, रिमाइंडर आप लोग को कराते जाना है। और मेरा काम है आप लोगों को गजब का उत्तर प्रदेश आप लोग को।